Hello guys and welcome to iQuanta YouTube channel. I don't think यार CAT एग्जाम की हिस्ट्री में किसी एक पर्टिकुलर ईयर में इतने सारे अपडेट्स आए होंगे, या फिर आप ये कह सकते हो कि इतने सारे बड़े-बड़े अपडेट्स आए होंगे। सबसे पहले टिस का अपडेट आया कि इस साल से CAT का स्कोर एक्सेप्ट कर रहे हैं। आपको पता होगा टिस का पहले एक एग्जाम होता था टिसनेट, देन लास्ट ईयर वो एग्जाम कैंसिल हुआ, उस एग्जाम को कंप्लीटली हटा दिया गया, उसकी जगह फिर सीयूईटी पीजी का स्कोर एक्सेप्ट करा लास्ट ईयर। एंड इस साल से ये चीज़ क्लियर कर दी थी शुरू में ही कि CAT का स्कोर एक्सेप्ट करने वाले हैं। आईएसबी ने तो एक नया प्रोग्राम ही लॉन्च कर दिया, वाईएलपी प्रोग्राम, जिसमें आप CAT एग्जाम के स्कोर के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। द ओनली सिलेक्शन criteria या द ओनली eligibility criteria आप ये कह सकते हो कि आपके पास 0 से 24 मंथ तक का एक्सपीरियंस है, आप तभी अप्लाई कर पाओगे। अगर आपके पास 25 मंथ्स का भी वर्क एक्स है तो आप एलिजिबल नहीं हो उस प्रोग्राम के लिए। तो काइंड ऑफ फ्रेशर स्टूडेंट या less than 24 month work ex वाले स्टूडेंट को टारगेट करके वो प्रोग्राम लाया गया। बट किसी ने भी कभी ये एक्सपेक्ट नहीं करा था कि यार आईएसबी कभी CAT का स्कोर भी एक्सेप्ट करेगा। तो ये एक बहुत अच्छी चीज हुई इस साल, बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज हुई आप कह सकते हो। एंड ऐसा ही एक और अनएक्सपेक्टेड अपडेट आ गया है कि IIT Bombay का जो MBA प्रोग्राम है, जिसको आप SJSOM बोलते हो, Shailesh J Mehta school of management, last year तक यहाँ पे ये होता था कि अगर आपके पास 4 इयर्स का बैचलर डिग्री है, चाहे वो बीटेक का हो, बीएससी के भी I guess कुछ प्रोग्राम होते हैं जो 4 इयर्स वाले होते हैं, आप तभी इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में अप्लाई कर पाओगे, यानी कि इनके MBA प्रोग्राम में आप अप्लाई कर पाओगे। तो इससे होता क्या था कि जो बीबीए, बीकॉम, बीए वाले स्टूडेंट हैं जिनका काफी अच्छा प्रोफाइल है, जिनका CAT में बहुत अच्छा स्कोर आया है, बट जस्ट because उनका 3 इयर्स का बैचलर डिग्री है, वो इस प्रोग्राम में अप्लाई नहीं कर पाते थे। बट इस साल का जो सिलेक्शन criteria का जो अपडेट आया, आप देख सकते हो यहाँ पे bachelor degree with at least 60% marks. यहाँ पे ये कहीं भी पूरे पैराग्राफ में यहाँ पे ये चीज मेंशन नहीं है कि आपके पास 4 इयर्स का बैचलर डिग्री होना कंपलसरी है। The only thing that is mentioned is कि 60% मार्क्स होने चाहिए जिन उन स्टूडेंट्स के जिनका you know general category है या ओबीसी कैटेगरी है, एंड जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी वाले स्टूडेंट है उनका 55% का criteria है। तो अगर आप इस criteria को मीट करते हो, चाहे आपका 3 इयर्स का डिग्री है, 4 इयर्स का डिग्री है, मैटर नहीं करता, आप IIT Bombay का जो MBA प्रोग्राम है उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आईआईटीज एंड आईआईएम को अगर आप कंपेयर करोगे तो आरओआई वाइज आपको आईआईटीज बेटर दिखेंगे। IIT Bombay का जो ब्रांड नेम है उसके बारे में I don't think कुछ बहुत ज़्यादा बोलने की जरूरत है। अगर मैं इंडिया के जो बाहर का जो पूरा नैरेटिव है अगर आप देखोगे तो इंडिया के बाहर आईआईएम से ज़्यादा जो वैल्यू है, जो अगर आप कहते हो ना किसी कॉलेज के टैग की वैल्यू है, तो वो आईआईटी की एंड स्पेशली IIT Bombay की है। तो एक बहुत अच्छा कॉलेज इस साल कहते हैं अपने जो दरवाजे खोल रहा है for all the non engineers. तो नॉन इंजीनियर्स आर लाइक कि अब मजा आएगा ना वीडियो, राइट राइट because कल जो, अ, इंस्टाग्राम पे भी अपडेट डाला तो वहाँ पे भी मैं कमेंट्स देख रहा था, काफ़ी you know students इस चीज़ को पॉजिटिवली ले रहे हैं कि चलो यार एक और ऑप्शन आता है, because जब आप CAT के लिए प्रिपेयर करते हो आपका स्कोर आता है, आप चाहते हो कि यार आप उस स्कोर के थ्रू मैक्सिमम कॉलेज के लिए अप्लाई कर पाओ, एंड ऐसा ही एक और अच्छा कॉलेज अब आपकी उस, अ, ड्रीम कॉलेज की जो बकेट लिस्ट है उसमें आ गया है, ठीक है। बट अगर आपको मैं पूरा सिलेक्शन criteria बताऊं तो यार यहाँ पे ना अभी अपडेट नहीं आया, इन्होंने मेंशन करा है कि details will follow soon, maybe बाद में अपडेट करेंगे। बट लास्ट ईयर का जो बैच था यानी कि 2024-26 वाला जो बैच था उसका सिलेक्शन criteria क्या था वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ, सो that आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा। एंड I don't think कि कुछ बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस होने वाले हैं। अगर कुछ चेंज आता है, let's say किसी चीज़ का वेटेज लास्ट ईयर 10% था उसको कम कर दिया, ज़्यादा कर दिया, तो उसके जैसी वो अपडेट आएगा या ऐसा कुछ अगर होता है तो उस पर वीडियो आ जाएगा। बट अभी के लिए हम जो लास्ट ईयर का सिलेक्शन criteria था वो देख लेते हैं। Okay, so IIT Bombay last year selection criteria, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यार CAT का जो कट ऑफ है, यानी कि जो मिनिमम कट ऑफ है वो कितना है। तो जो जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के स्टूडेंट थे उनके लिए जो मिनिमम कट ऑफ है that is 90 percentile and जो आपके तीनों सेक्शन है यानी कि Quant, VARC और डीएलआर, उसमें आपका 75 प्लस होना चाहिए, ठीक है। तो काफ़ी सारी आई ऐसी भी हैं, जैसे आईआईटी दिल्ली में I don't think कि कुछ ऐसा आपका मिनिमम सिलेक्शन criteria का कुछ ऐसा कट ऑफ है, बट IIT Bombay में ये चीज़ है एंड काफ़ी ज़्यादा है, लाइक 90 परसेंटाइल के अराउंड तो आपको एटलीस्ट लाना ही होगा CAT में टू बी एलिजिबल कि आप इस प्रोग्राम में अप्लाई कर पाओ। तो ये जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए है। जो ओबीसी कैंडिडेट है उनका जो सेक्शनल का criteria है वो ये है 67.5 एंड जो ओवरऑल का criteria है that is 81। ऐसे ही आप S C, S T and P W D का यहाँ पे देख सकते हो। तो ये आपका है minimum CAT cut off last year वाला। इस साल ऐसा हो सकता है कि मे बी इसको 85 कर दें, I don't think कम करेंगे। अगर ऐसा कुछ आता है तो उस पर वीडियो या पोस्ट आपको iQuanta इंस्टाग्राम पेज पे मिल जाएगा, ठीक है। Then आपका जो short listing criteria for PI, यानी कि जिस बेसिस पे आपको इंटरव्यू का कॉल आएगा। तो इंटरव्यू का कॉल में लाइक जो लास्ट ईयर था CAT 23 का जो वेटेज था that was 70% and ये बहुत ज़्यादा है, यानी कि ये चीज़ क्लियर होती है कि यार IIT Bombay जो मेजॉरिटी ऑफ जो आपका वेटेज है वो CAT स्कोर को ही दे रहा है। तो अगर आप CAT में जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हो और आप 99 के आसपास ले आते हो, there are chances कि आपको IIT Bombay से डेफिनेटली कॉल आ जाएगा। एंड डेफिनेटली आपको इस कॉलेज में जाना भी चाहिए, because अगर आप मुझसे पूछो तो I think कि जो IIM Kozhikode और IIM Indore है, आप उस लेवल पे इसको कंसिडर कर सकते हो IIT Bombay को, ठीक है। एकेडमिक प्रोफाइल जिसमें आपका ट्वेल्थ आ जाता है, जिसमें आपका ग्रेजुएशन आ जाता है, राइट। तो ट्वेल्थ का आपका 5% वेटेज है एंड आपका जो ग्रेजुएशन है उसका आपका 5% वेटेज है। इससे ये चीज़ क्लियर होती है कि टेंथ के स्कोर को कोई वेटेज नहीं है। फिर उसके बाद आपका जेंडर डाइवर्सिटी को पॉइंट्स हैं, जो जिनके पास पीजी है या कोई प्रोफेशनल डिग्री है, let's say C A, C W A, I C W A, like जो प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं अगर आपके पास वो है तो उनको भी वेटेज है 5% एंड आपका वर्क एक्स का भी वेटेज है 5%। बट स्टिल जो मेजर चंक है that is CAT score only. तो आपको ये टारगेट करना है कि ट्वेंटी फोर्थ नवंबर का जो CAT आने वाला है, अगर आप एक जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हो, कोशिश करो कि यार आप 98.5 प्लस वाला जो मार्क है उसको टच कर रहे हो, डेफिनेटली आपको IIT Bombay से कॉल आने वाला है, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन criteria देख लेते हैं। इससे पहले वाला जो criteria था उस बेसिस पे इंटरव्यू का कॉल आएगा एंड इस criteria पे आपका जो फाइनल कन्वर्जन वाली लिस्ट आएगी कि आपने कॉलेज को कन्वर्ट कर लिया है, ठीक है। CAT स्कोर का जो वेटेज है that is 42.5%, ठीक ठाक वेटेज है। लाइक अगर मैं इसको IIM से कंपेयर करूँ तो यार वहाँ पे बाद में CAT का वेटेज 30% के अराउंड आ जाता है, तो अगर आप उससे कंपेयर करोगे तो ठीक ठाक वेटेज है। Then आपका जो पीआई है उसका भी एग्जैक्ट सेम एंड उसके बाद जो आपकी प्रोफाइल है उसको 15% वेटेज है, तो जिसमें आपका ग्रेजुएशन का 6% वर्क एक्स एंड आपने आपकी जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, जैसे कि आप अगर किसी एनजीओ का पार्ट रहे हो, आपने कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स करे हैं, है ना, आपके पास कुछ इंटर्नशिप्स हैं, कुछ कोर्सेज हैं, तो वो सारी चीज़ें जो मिला के आपकी जो एग्जैक्ट प्रोफाइल बनाती हैं तो उसका जो है अराउंड आपका 3% वेटेज है। तो ये आपका है फाइनल सिलेक्शन criteria. इस साल I don't think कि कुछ बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस आएंगे इनिशियल और फाइनल सिलेक्शन criteria में। अगर थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है तो यहाँ पे मे बी कुछ चेंज कर दें कि इसको थोड़ा कम करके एंड आपका मे बी इंटरव्यू का वेटेज बढ़ा दें या प्रोफाइल का वेटेज बढ़ा दें, बट बहुत माइनर चेंजेस आएंगे। ऐसा कुछ आता है तो आपको अपडेट मिल जाएगा, ठीक है।
ओके, नाउ क्यों करते हो आप MBA प्लेसमेंट्स, ठीक है। लास्ट ईयर की मैं अगर बात करूं, एवरेज पैकेज इज अराउंड 28 LPA। एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि यार बैच साइज काफ़ी छोटा है कंपेयर टू IIMs, ठीक है। 115 स्टूडेंट्स का ही बैच साइज है। जो टॉप 50% बैच है उसका ये आपका ए बी सी लेवल का पैकेज लगता है। अगर देखा जाए तो ए बी सी में आप देखोगे तो ऑन, ऑन एन एवरेज इसी के अराउंड रहता है। तो जो अगर आप IIT Bombay जाते हो, टॉप 50% बैच में रहते हो, आप इजीली वहाँ से 34 LPA के आसपास का पैकेज उठा सकते हो। हाईएस्ट पैकेज जो था last year that was 72 LPA and this is a domestic package. International की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इंटरनेशनल में भी ज़्यादा हो, बट ये डोमेस्टिक पैकेज है आपका। डोमेन वाइज अगर हम देख लें किस सेक्टर में आपका you know job का जो स्प्लिट है, तो जो आपकी बैंकिंग फाइनेंस या कॉन्ग्लोमरेट जो कंपनीज हैं आपकी, उनका अराउंड 23% वहाँ पे प्लेसमेंट्स हुई थी। Then उसके अलावा कंसल्टिंग में 19%, 18% आपका IT, e commerce में, एफएमसीजी एंड फार्मा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो। तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छा ऑप्शन। IIT Bombay के मैं अगर फॉर्म्स की बात करूं तो यार फॉर्म्स अभी आउट नहीं हुए, CAT के बाद होंगे एंड लास्ट डेट हर साल जो आपका रहता है वो 31 जनवरी रहता है। तो आप अपना CAT का स्कोर देख के उस बेसिस पे अप्लाई कर सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। डेफिनेटली एक बहुत अच्छा ऑप्शन अगर आप CAT में एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपका 98, 99 के अराउंड आने वाला है एंड आप एक जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हो, आपको अप्लाई करना चाहिए। फॉर ओबीसी स्टूडेंट अराउंड अगर आप 96 के आसपास भी स्कोर कर रहे हो, आपको अप्लाई करना चाहिए। एंड एस सी एस टी वाले 90 प्लस जाते ही इस कॉलेज के कॉल्स आने आपको शुरू हो जाएंगे। रेस्ट डिपेंड्स अपॉन आप कैसा इंटरव्यू देते हो, उस बेसिस पे आपका जो है फाइनल कन्वर्ट होता है। So this was the video, thank you so much for watching and do subscribe to iQuanta YouTube channel for more such updates. All the best.